गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, स्टार्ट करेंगे हम आज का टॉपिक। और आज का टॉपिक है हमारा ABSCISIC Acid, ठीक है, जिसको ये हमारा लास्ट हार्मोन वाला पार्ट है। हमने तीन जो हैं प्रमोटर की कैटेगरी में पढ़े थे, ऑक्सिन, जिब्रेलिन एंड साइटोकाइनिन, और दो हमारे inhibitor की कैटेगरी में आ रहे थे जिसमें हमारा इथाइलिन और ABSCISIC Acid, जिसको हम शॉर्ट में ए बी ए भी बोलते हैं। इसका एक और नाम है, ये stresshormone कहलाता है, ठीक है। ड्यूरिंग नाइनटीन, अब हम डिस्कवरी की अगर बात करें तो ड्यूरिंग नाइनटीन सिक्सटीज़ में इंडिपेंडेंट रिसर्चेस के जब हुई तो तीन अलग-अलग तरह के इनहिबिटर्स उनको मिले, inhibitor B, abscission second and dormant. पर ये सब क्या थे? ये सारे ही ABSCISIC Acid थे। मतलब तीन अलग-अलग रिसर्चेस में तीन अलग-अलग तरह टाइप के जो उनको केमिकल्स मिले, इनहिबिटर्स मिले, वो इनहिबिटर्स क्या थे? Inhibitor B, abscission second and dormant. और ये सब क्या थे? ये सब ABSCISIC Acid थे। इसका रोल क्या है? बेसिकली ये सारे नेगेटिव रोल प्ले करता है। नेगेटिव रोल प्ले मतलब आ, जो पहले वाले थे हमारे ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, वो ग्रोथ को प्रमोट करने का काम करते हैं। ये सारी एक्टिविटी को इनहिबिट करने का काम करता है। जैसे प्लांट ग्रोथ inhibitor, इसको बोलते ही हैं plant growth inhibitor and inhibitor of metabolism, यानी हर चीज़ को रोकने का काम करेगा, हर चीज़ को इनहिबिट करेगा। इनहिबिट सीड जर्मिनेशन, अब सीड जर्मिनेशन नहीं होने देगा, मतलब रोक रहा है सीड की, सीड ही नहीं जर्मिनेट करेगा तो प्लांट कैसे डेवलप होगा? इसका मतलब ये डॉर्मेंसी को प्रमोट करेगा। सीड जर्मिनेशन नहीं होने देगा, इसका मतलब ये किसको प्रमोट कर रहा है? डॉर्मेंसी को। डॉर्मेंसी को प्रमोट कर रहा है, यानी वो इनएक्टिव स्टेज में बना रहे। Role in regulating abscission and dormancy, वही आ गया, मतलब हर चीज़ जो नेगेटिव रोल है कि डॉर्मेंसी में रहे, अब्सेशन यानी शेडिंग ऑफ लीव्स, फ्लावर्स जो है उनको शेडिंग कराने में हेल्प करता है। stresshormone क्यों? अगर स्ट्रेस वाली कंडीशन है तो ये क्या करेगा? क्लोजर ऑफ स्टोमेटा, यानी अगर पानी नहीं है प्लांट के पास तो उस टाइम पर ये क्या करेगा? स्टोमेटा को बंद कर देगा, ताकि जो पानी का जो वाटर लॉस होता है स्टोमेटा से वो ना हो, और उस टाइम पर ये स्टोमेटा को क्लोज कर देगा। तो इस पर बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्टोमेटा क्लोज कराने का काम कौन करता है, तो ये ABSCISIC Acid करता है। और ये सारे ताकि प्लांट जो है डॉर्मेंट स्टेज में रहे सीड, तो जो मान लो कई बार प्लांट होते हैं, कई सीड्स ऐसे होते हैं जो जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है उसके बाद वो ग्रो करते हैं। कुछ होते हैं जो थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ उसके बाद उनको जब प्रॉपर टेम्परेचर मिला तब वो जर्मिनेट करें। तो जैसा कंडीशन है उस स्टेज में वो इनएक्टिव स्टेज में रहे, और जब उसका पर्टिकुलर टेम्परेचर और सब उसका एनवायरमेंटल कंडीशन हो उसके अकॉर्डिंग तो वो जर्मिनेट करे। सो ऐसे ही पानी अगर नहीं है तो स्टोमेटा क्लोज कर देगा ताकि वाटर लॉस ना हो और सारे स्ट्रेस से वो आ, जो है ठीक से प्लांट रह सके। सीड डेवलपमेंट, ये seed development, maturation and dormancy, यानी अनफेवरेबल कंडीशन में प्लांट को रख आ, रह, रहने की वो देता है। Antagonistic to GA, antagonistic to GA का मतलब क्या है? जीए क्या करता है? सीड जर्मिनेशन कराता है, डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है, और ये डॉर्मेंसी करा रहा है तो बिल्कुल उसके अपोजिट हो गया फंक्शन में, किसके? डॉर्मेंसी की कैटेगरी में, कि जीए जो था हमारा जिब्रेलिक एसिड या जिब्रेलिन हमारी डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है, सीड जर्मिनेशन कराता है, तो ये डॉर्मेंसी करता है, उसको इनएक्टिव स्टेज में लाता है। तो कहीं पर भी आपको अगर अब्सेशन के बारे में पूछा जाए या डॉर्मेंसी के बारे में पूछा जाए तो वहाँ पर आपके दो ही नाम आएंगे, जहाँ पर हमारा ABSCISIC Acid और इथाइलिन, ये दोनों एब्सेशन और डॉर्मेंसी दोनों की कैटेगरी को यही, मतलब जितने भी नेगेटिव रोल प्ले कर रहे हैं वो यही हैं जो inhibitor की कैटेगरी में आते हैं, जो स्ट्रेस एब्सेशन और डॉर्मेंसी को प्रमोट करते हैं। ठीक है, सो ये हो गया हमारा लास्ट हार्मोन था, जो था हमारा इस कैटेगरी का abscisic acid. So thank you, thanks for watching, please like, subscribe and share.